नमस्कार, स्वागत है आपका Doctor Saheb में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। इस वक्त मैं बैठी हूं डॉक्टर राजीव रंजन के साथ, जो कि बिहार के सबसे प्रमुख फिजिशियंस में से एक हैं। Doctor Saheb से आज हम एक बहुत ही दिलचस्प चीज़ के बारे में सवाल जवाब करने के लिए बैठे हैं कि आखिरकार जिस करेले के जूस को हर चीज़ के लिए रामबाण इलाज बताया जाता है, वो सच में कितना कारगर साबित होता है। सबसे पहले Doctor Saheb नमस्कार, स्वागत है आपका। Doctor Saheb, करेले के जूस को लेकर बहुत सारी चीज़ें कही जाती है कि स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है, लेकिन इसके कुछ एडवर्स इफेक्ट्स भी होते हैं। सबसे पहली चीज़ मैं यही जानना चाहूँगी, हमारे दर्शकों की तरफ से ये सवाल है कि बुखार के लिए करेले का जूस जो है वो कितना ज़्यादा कारगर साबित होता है?
ऐसा है सौम्या जी कि Karela का जूस ये प्रचार तंत्र पर बुरी तरह हावी है, जिसका इतना जिसका हाइप है इसका बेनिफिट वैसा नहीं है। आयुर्वेद वाला ज़्यादा बता सकते हैं, लेकिन जहाँ तक हम लोगों का सवाल है, हर डायबिटीज़ के मरीज़ यही कहने आते हैं हमारे क्लिनिक में कि Doctor Saheb हम Karela का जूस पी रहे हैं, सवेरे से शाम तक आठ गिलास पी रहे हैं, दस गिलास पी रहे हैं, फिर भी हमारा शुगर कंट्रोल नहीं हो रहा है। चाहे कंट्रोल अगर हो भी रहा है तो क्या करें इसका। मेरा यही मानना है कि जूस टर्म से आपत्ति है। Karela की सब्जी आप खाइए, Karela जूस क्या लेना है, जूस तो उसका कंसंट्रेट हो गया, ठीक है। Karela एक अच्छी चीज़ है जिसको आयुर्वेद में बहुत ज़्यादा इसको तवज्जो दिया गया है, लेकिन करेले का सबसे बड़ी बात है कि अति सर्वत्र वर्जित। Karela का जूस पीजिए, उसमें कोई आपत्ति नहीं है, उसमें अच्छी चीज़ें हैं। कभी एक स्टडी के अनुसार ये भी पाया गया है कि ब्लड शुगर को कम करता है, किडनी लीवर फ्रेंडली है, आपके त्वचा के लिए ठीक है। लेकिन अब दिन भर में आप 10 गिलास 15 गिलास जूस पिए जा रहे हैं कि ये डायबिटीज़ को ऑटो करेक्शन कर देगा, बिल्कुल ठीक कर देगा, ये बिल्कुल भ्रांतिमय है, तथ्यहीन है, इसके पीछे जाने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए Karela के जूस पर ज़्यादा आस्था न रखें और ज़्यादा पीने से पेट दर्द हो सकता है, उल्टी हो सकती है। तो जहाँ तक आप फ़ायदे की वजह से करेले के जूस पर लगातार आप ढले जा रहे हैं, हो सकता है कि आपके स्वास्थ्य को ये बिल्कुल बर्बाद भी कर सकता है। इस पर सचेत रहने की ज़रूरत
Doctor Saheb, जैसा कि अभी आपने बताया कि खास तौर पर जो डायबिटीज़ के मरीज़ हैं वो करेले के जूस को लेकर बहुत ज़्यादा उसे उस पर भरोसा जताते हैं कि करेले का जूस छः सात ग्लास पीने से डायबिटीज़ कंट्रोल में रहेगा। एक डेटा था जिसके मुताबिक शायद अब तक ये डिफाइन नहीं किया गया है कि करेले का जूस जो है कितनी मात्रा में फायदेमंद हो सकता है, तो इस पर क्या कहेंगे?
है। बिल्कुल, बिल, जो डाटा की बात आप कर रही हैं, कोई डब्ल्यू एच ओ का डाटा नहीं है करेले पर। Karela चूँकि एक आयुर्वेदिक, मतलब आयुर्वेदिक क्या घरेलू प्रोडक्ट है, हम लोग हर घर में खाते हैं, एक बिटर है, स्वाद में तीखा है, स्वाद में तीखी चीज़ हमेशा अच्छी होती है, मीठी चीज़ कभी-कभी जो है स्वाद के लिए कड़वी साबित होती है। तो इसलिए करेला तो अच्छी चीज़ है, लेकिन जो मैं कहा कि ये ज़्यादा कान से कान जो हो रहा है, मतलब लोगों की करेला खाइए करेला खाइए, जो भी डायबिटीज़ मरीज आ गया उसको दूसरा कोई कहेगा, घर में जाएगा, उसकी नानी रहेगी, दादी रहेगी, भाभी रहेगी, करेला का जूस पियो डायबिटीज़ ठीक हो जाएगा। इस तथ्य को दिमाग से पूरी तरह से निर्मूल करना अति आवश्यक है अगर आपको बिल्कुल स्वस्थ रहना है तो। और डायबिटीज़ के मरीजों को खास के हम कहना चाह रहे हैं, कभी-कभी किडनी पर एक्स्ट्रा प्रेशर हो जाता है इस अल्कलॉइड का, तो किडनी पर भी भार पड़ने से किडनी की कमजोरी हो सकती है। इसलिए करेले का सेवन सब्जी के रूप में करें और सभी तरह से करें, लेकिन जूस का इस्तेमाल ज़्यादा न करें, अगर करना भी है तो सीमित मात्रा में करें।
Doctor Saheb, जैसा कि अभी आपने कहा कि अगर कोई बहुत ज़्यादा करेले का जूस पी रहा है तो फिर उसके स्वास्थ्य पर इसका बुरा प्रभाव पड़ सकता है, एडवर्स इफेक्ट्स हो सकते हैं। लेकिन करेला जो है वो वाकई में किन चीज़ों के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है? अगर करेले का सेवन कोई अपनी रेगुलर डाइट में सब्जी के रूप में कर रहा है तो स्वास्थ्य में किस-किस तरीके से सुधार हो सकते हैं?
एक तो सबसे बड़ी सौम्या जी कि करेला एक हरी सब्जी है, एंटीऑक्सीडेंट है, इसमें विटामिन्स है, मिनरल्स है, तो जितनी भी हरी सब्जियों में विटामिन्स, मिनरल्स, एंटीऑक्सीडेंट होता है करेला में है। तो इसलिए इसका लगातार अगर आप सेवन कर रहे हैं तो ये हर तरह से आपके लिए मुफीद है, स्वास्थ्य के लिए, हार्ट के स्वास्थ्य के लिए, लीवर के स्वास्थ्य के लिए। लेकिन खास करके डायबिटीज़ के मरीज अगर डायबिटीज़ ठीक करने के चक्कर में करेले के जूस के प्रति आमादा हो जाते हैं, मुखातिब हो जाते हैं, ये कभी-कभी खतरनाक हो सकता है। लेकिन जैसे आप हैं, हमें कोई भी स्वस्थ व्यक्ति करेला का इस्तेमाल अगर करेगा तो उसे भरपूर एंटीऑक्सीडेंट मिलेगा, तो उसे तरह-तरह के स्वास्थ्य की समस्याओं से निजात मिल सकती है, छुटकारा मिल सकता है।
तो एक बार फिर से मैं हमारे दर्शकों के लिए जो करेले पर इतना ज़्यादा भरोसा दिलाते हैं, उनकी तरफ से एक आखिरी सवाल जो है वो ये पूछना चाहूँगी कि डेंगू के बुखार में खास तौर पर करेले का जूस कितना कारगर साबित हो सकता है?
डेंगू डेंगू और करेला का तो कोई संबंध अभी तक चिकित्सकीय भाषा में या चिकित्सकीय अनुसंधान में कहीं कोई पाया नहीं गया है। डेंगू जैसा कि आप जान रही हैं कि वायरस की बीमारी है, डेंगू में कुछ नहीं करना है, सेल्फ करेक्शन होता है। एक ही चीज़ का ध्यान रखना है कि प्लेटलेट नहीं घटे, डेंगू हेमरेजिक फीवर नहीं हो, जो 95% डेंगू खुद ब खुद ठीक हो जाता है। आपको सिर्फ धैर्य रखने की ज़रूरत है, कोई एंटीबायोटिक नहीं, कोई पेन किलर नहीं, आप आराम से रहिए, प्लेटलेट पर ध्यान रखिए और डेंगू से मुक्ति पाइए। कहीं करेले का कोई स्पेशल रेफरेंस, कोई उल्लेख डेंगू में नहीं है।
उम्मीद करती हूँ कि Doctor Saheb ने करेले के बारे में जो सारी बातें बताई हैं, उनसे जो कुछ भ्रम हमने पाल रखे थे उनमें आपको बेहतर तरीके से समझने में मदद मिली होगी। तो ज़रूरी यही है कि अगर आपको कोई भी स्वास्थ्य संबंधी दिक्कत होती है तो अपने चिकित्सक से बिना सलाह लिए कोई भी ऐसी चीज़ ना करें जो आपके स्वास्थ्य को और ज़्यादा हानिकारक बना सकती है, क्योंकि जो करेला सब्जी के रूप में आपके शरीर के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है, अगर वही जूस बनकर आपके शरीर में ज़्यादा चला जाए तो किडनी तक की भी समस्याएं हो सकती है। इसी के साथ बहुत जल्द मुलाकात होगी Doctor Saheb के अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और शेयर करें। अगर YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप कमेंट सेक्शन में हमें ये भी बता सकते हैं कि Doctor Saheb से आपके और क्या सवाल हैं, और अगर आप चाहें तो अपनी समस्या हमें मेल पर भी भेज सकते हैं। धन्यवाद।